अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है एटीट्यूड का। एटीट्यूड का चैप्टर, इसमें एटीट्यूड की डेफिनेशन आपको आती हो, ठीक है। कंसिस्टेंट और एंड्योरिंग बिहेवियर जहाँ भी आए ये आपका एटीट्यूड है, ठीक है। यह डेफिनेशन पेपर में बहुत ज़्यादा एमसीक्यू में पूछी जाती है, ठीक है। बाकी आपने जो जो लिखी हुई है आपको पढ़ें ताकि अगर कोई आए तो आपको पता चले कि एटीट्यूड की डेफिनेशन है, ये नहीं कि आप उनको रट्टा लगाने बैठ जाएँ। अब एटीट्यूड की एक दो अच्छी सी डेफिनेशन याद कर लें, ठीक है, जो आपको ईजी लगे। अच्छा, ये कंप्रीहेंसिव डेफिनेशन लिखी हुई है, बड़ी इजी सी है। एटीट्यूड में आप ये सब लिखेंगे तो बड़े अच्छे नंबर आ जाएंगे। अगर डेफिनेशन पूछी जाए अव्वल तो आता कुछ नहीं ऐसा, लेकिन अगर आ जाए तो ये आप बड़ा जनरल सा लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप इसमें से आठ नहीं तो पाँच तो याद कर ही लें, ठीक है। उसके बाद हमारे पास कंपोनेंट्स ऑफ एटीट्यूड है, अफेक्टिव, बिहेवियरल और कॉग्निटिव। यानी जब आप किसी के बारे में एटीट्यूड बनाते हैं तो एक दिमाग से सोचते हैं, एक आप दिल से सोचते हैं और एक आप करके दिखाते हैं, ठीक है। अफेक्टिव जो आपके इमोशंस हैं, बिहेवियर जो आप करके दिखा रहे हैं, कॉग्निटिव जो आपकी सोच है, ठीक है। तो ये आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। ये एमसीक्यू में भी आता है कि कितने एस्पेक्ट्स होते हैं एक एटीट्यूड के, तीन होते हैं। कौन कौन से होते हैं, नाम भी आने चाहिए और आपको एग्जाम्पल भी आती हो। फॉर एग्जाम्पल कि मैं कहूँ कि ये टीचर बहुत अच्छा है तो वो मेरा कॉग्निटिव कंपोनेंट है। अब उसके साथ मेरी एफिलिएशन बन गई है और मुझे वो ना आए तो बड़ा बुरा फील होता है कि वो टीचर आज क्यों नहीं आया, तो वो मेरा अफेक्टिव कंपोनेंट है। और बिहेवियर कंपोनेंट क्या है कि मैं उसकी रिस्पेक्ट शो करती हूँ, वो क्लास में आए तो खड़ी हो जाती हूँ, उसकी हर बात मानती हूँ, टेस्ट बहुत अच्छे से करके आती हूँ, यानी कि अपने बिहेवियर से मैं शो कर रही हूँ कि हाँ मैं वाकई उसकी बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ और उसकी बात को बहुत अहमियत देती हूँ, ठीक है। तो ये तीन जो इसके एस्पेक्ट्स हैं ये आपने मस्ट प्रिपेयर करने हैं विद एग्जाम्पल। नेट से भी कुछ हेल्प ले लिया करें, सब कुछ बुक से मत याद कर लिया करें, क्योंकि आजकल नेट बहुत बड़ी फैसिलिटी है और नेट पे तो आप कुछ भी लिखें तो आपको आंसर एक दो मिनट में मिल जाता है। शॉर्ट क्वेश्चंस वहाँ से प्रिपेयर किया करें, बजाय से कि आप रट्टे पे आ जाएं कि हमें ये नहीं याद हो रहा लेकिन हमने याद यहीं से करना है। फॉर्मेशन कैसे होती है, हमेशा से इंपॉर्टेंट टॉपिक फॉर्मेशन और चेंज ऑफ एटीट्यूड होता है, ठीक है। फॉर्मेशन आता हो सारा आपको, ठीक है। और उसके बाद फंक्शंस क्या होते हैं एटीट्यूड के, ये utility, economy, self expression, defence mechanism, ये मस्ट है, मस्ट प्रिपेयर करें, ठीक है। मस्ट प्रिपेयर करें, इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना आपने। मेजरमेंट ऑफ एटीट्यूड, ठीक है, कैसे कैसे मेजर करते हैं ये भी लॉन्ग क्वेश्चन में एक दफ़ा आ चुका है, तो आपने इसको बिल्कुल नहीं छोड़ना। एक डेफिनेशन और साथ एक एग्जाम्पल, ठीक है, बजाय इसे कितना लंबा लंबा याद करें कि आपको समझ ही कुछ ना आ रहा हो, ठीक है। तो डेफिनेशन और साथ एग्जाम्पल, ये किसने डेवलप किया था, ऑसगुड ने डेवलप किया था, ठीक है। ऑब्जर्वेशन तो सबको आता होता है, ये तो बड़ा ईजी सा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर गटमैन वाला स्केल किसने डेवलप किया था, ये इक्वल पेयरिंग किसने डेवलप किया था, ठीक है। ये वाले आपको इनके नाम आते होंगे, ये स्केल्स लाइकर्ट ने ये वाला सिमेट्री रेटिंग वाला डेवलप किया था, ठीक है, ये आपको आता हो। अच्छा, उसके बाद इंटरव्यू की कौन कौन सी काइंड्स हैं, सब्जेक्टिव और ये जो सॉरी इंटरव्यू जो है ये आपने पढ़ा है कि स्ट्रक्चर और अनस्ट्रक्चर्ड होता है, पीछे आप फर्स्ट चैप्टर में पढ़ चुके हैं। प्रोजेक्टिव टेक्निक्स में ये सारे आते हैं जिसमें आप एक तस्वीर देख के कहानी बनाते हैं या एक को, कोई ड्राइंग करते हैं तो आपकी पर्सनैलिटी सामने आती है। प्रोजेक्ट का मतलब ये होता है प्रोजेक्ट करना, ठीक है, अपनी आप, आपके अनकॉन्शियस विशेज़ और मोटिव्स जो हैं वो प्रोजेक्टिव टेक्निक्स के ज़रिए सामने आते हैं। तो ये जो है प्रोजेक्टिव टेक्निक्स हमेशा से इंपॉर्टेंट रही हैं, इनको आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है, ठीक है। कंटेंट एनालिसिस भी एक दो पेपर में आया हुआ था।
ये क्या होता है कि आप चीज़ों को देखते हैं, पढ़ते हैं, उनके कंटेंट को देखते हैं कि बच्चों को क्या सिखाया जा रहा है। किताबें हैं फॉर एग्जांपल स्कूल की, उनको अगर आप देखें कि उनमें किस किस्म का मवाद है, बच्चों को क्या सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, तो ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। और सोशियोमेट्री कभी आया नहीं, लेकिन फिर भी ये कंटेंट एनालिसिस और ये चीज़ें आपको आती हो, जो ज़रा डिफरेंट सी चीज़ होती है ना, वो अक्सर पेपर में आ जाती है। एटीट्यूड चेंज कैसे कर सकते हैं, इनकॉन्ग्रुएंट कौन सा होता है, कॉन्ग्रुएंट कौन सा होता है, ठीक है, जिसमें जो होता है ये आपको मैंने आपको वीडियो में सारा समझा चुकी हूँ। हाँ, चेंज जो है वो अपोजिट डायरेक्शन में होता है तो वो इनकॉन्ग्रुएंट होता है, ठीक है। अगर मैं किसी को लाइक करती हूँ और उसे मैं डिसलाइक करना शुरू कर दूँ तो वो इनकॉन्ग्रुएंट चेंज है। कॉन्ग्रुएंट क्या होता है, चेंज एक ही डायरेक्शन में होता है। अगर मैं लाइक करती हूँ तो मैं ज़्यादा लाइक करना शुरू कर देती हूँ, अगर मैं डिसलाइक करती हूँ तो मैं ज़्यादा डिसलाइक करना शुरू कर देती हूँ। ये कॉन्ग्रुएंट चेंज है, ठीक है। Positive become more positive and negative become more negative. लेकिन इनकॉन्ग्रुएंट क्या होता है कि अगर मैं लाइक करती हूँ एक चीज़ को तो बाद में उसको मैं डिसलाइक करना शुरू कर दूँ, बिल्कुल डिफरेंट डायरेक्शन में चला जाएगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हमारे पास पब्लिक ओपिनियन जो है ये भी एक दफ़ा लॉन्ग क्वेश्चन में आ आ चुका है पेपर के अंदर, ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और लीडरशिप तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। लीडरशिप, लीडरशिप की डेफिनेशन और लीडरशिप की स्टाइल्स जो हैं एमसीक्यू में भी आते हैं। और ये जो जैसे ये लिखा हुआ है ना, ब्यूरोक्रेटिक आ चुकी है एक दफ़ा, ये नॉमिनल आ चुकी है कि क्वीन वाली जो होती है इंग्लिश क्वीन कौन सी लीडरशिप की मिसाल है, तो ये नॉमिनल लीडरशिप की मिसाल है, ठीक है। उसके बाद ब्यूरोक्रेटिक लीडरशिप जो है ये सारा एक दफ़ा पेपर में ये भी आ चुका है, ठीक है। जो किसी रैंक की वजह से किसी इंसान को मिलती है लीडरशिप, वो कौन सी होती है, वो ब्यूरोक्रेटिक होती है, ठीक है। तो ये वाली आपको आता हो। और ये जो है ना, ये फिर वही चीज़ें रिपीट करके उन्होंने लिखी हुई हैं। उसके बाद हमारे पास आता है गाइडेंस और काउंसलिंग वाला। तो इसमें तो दो ही तकनीक्स हैं जो नेक्स्ट चैप्टर में आती हैं काउंसलिंग की। तो फिलहाल गाइडेंस और काउंसलिंग में क्या फ़र्क होता है ये आपको आता हो, ठीक है, गाइडेंस और काउंसलिंग का फ़र्क। उसके बाद ये जैसे यहाँ डिफरेंस लिखा हुआ है, आप नेट से ले लें, ठीक है। यहाँ पे बहुत कंफ्यूजिंग भी है, बच्चे याद करते हैं उन्हें नहीं याद होता, नेट से ले लें आप, क्योंकि पाँच पाँच नंबर का सवाल होगा तो आपने इतना कुछ याद, बाज़ का बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आप नेट से अच्छा सा एक टेबल ले लें। उसके बाद करेक्टरिस्टिक ऑफ गाइडेंस कौन कौन से होते हैं ये तो आप यहीं से याद कर सकते हैं। करेक्टरिस्टिक ऑफ काउंसलिंग कौन कौन से होते हैं ये भी आप यहीं से याद कर सकते हैं, ये बहुत मुश्किल नहीं है, ठीक है। प्रिंसिपल्स कौन से हैं ये भी आपने याद करने हैं। और ये वही वही चीज़ें ना बार बार रिपीट भी होती हैं समटाइम्स। जबकि goals of counselling and guidance क्या है ये भी आपने प्रिपेयर करना है। वोकेशनल गाइडेंस इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये एक दो दफ़ा पेपर में आया भी है कि हम किसी शोबे की गाइडेंस क्यों कर, करनी चाहिए हमें, कि हमारे मुल्क में ये तो है कि हम लोग पढ़ते बहुत कुछ है, मास्टर्स कर लिया, बैचलर्स कर लिया, लेकिन हम लोगों को ये नहीं पता कि हमने जाना किस तरफ है, ठीक है। तो वोकेशनल गाइडेंस जो होती है वो जॉब से रिलेटेड गाइडेंस होती है, तो ये क्यों होनी चाहिए इसका पता होना चाहिए कि ये यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, कि हर इंसान एक जैसा नहीं होता, हर जॉब एक जैसी नहीं होती, हर इंसान को हर जॉब सूट नहीं करती और हर जॉब के लिए हर इंसान नहीं बना हुआ, ठीक है। बड़ा सिंपल सा इसमें लिखा हुआ है, तो ये आप प्रिपेयर करें। ये सिग्निफिकेंस जहाँ लिखा हुआ है ना ये वाला, ठीक है, ये। अच्छा, उसके बाद हमारे पास ये है कि एजुकेशनल गाइडेंस से कौन कौन से फ़ायदे हासिल होते हैं, ठीक है, ये आप याद करें। और नेक्स्ट हमारे पास ये primary and secondary educational guidance का फ़र्क याद करें, ठीक है। ये एजुकेशनल गाइडेंस जो होती है ये बहुत ज़रूरी है, इसको आपने नहीं छोड़ना बिल्कुल भी।
और यहाँ पे जो क्वेश्चंस लिखे हुए हैं प्लीज़ इनको ज़रूर प्रिपेयर किया करें, ठीक है। guidance counselling को डिफाइन करें, डिफरेंस करें, ठीक है। और उसके बाद ये एजुकेशनल गाइडेंस का क्या मतलब है, इस पर नोट लिखें, वोकेशनल गाइडेंस क्यों ज़रूरी है, और काउंसलिंग और लाई हदीस और कुरान की रोशनी में कैसे कर सकते हैं, और उसके बाद गोल्स क्या हैं guidance counselling के, ठीक है। ये आपने अच्छे से प्रिपेयर करना है और थोड़ी नेट से भी हेल्प ले लिया करें, ठीक है। नेक्स्ट चैप्टर हम जो है वो नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे।